स्वागा थे दोस्तों हमारी यूटूब चैनल विडियो स्ट्राइपर यह विडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाली है क्योंकि इस विडियो में हम इंडिया की टॉप स्पेसल फोर्सेस के बारे में बात करेंगे जैसा कि आप जानते हैं इंडियान आर्मी दुनिया की सबसे सक्ति साली और इंटेलिजेंस की दृष्टी से सबसे टॉप क्लास मानी जाती है Special Forces इंडियान आर्मी की ही कुछ गिनी चुनी टुकडिया होती है जो Special Condition के लिए बनी होती है ये Special Forces बिना किसी के नजर में आए भी दुस्मन का और टेरिस्ट का खात्मा कर सकते हैं तो चलिए हम देखते हैं कि इंडिया की Top 5 Special Forces कौन सी है नमबर एक पेरा कमांडोस पेरा कमांडोस इंडिया की एक सबसे बड़ी Special Force यूनिट है इसकी स्किस्तापना 1966 में हुई थी और इसका हेड़क्वाटर बेंगलूरू में श्ती थे पेरा कमांडोस का मोटो Man Apart, Man Are Emperor है यह पेरासुट रेजिमेंट का ही एक भाग है यह Special Force यूनिट, Counter Terrorism, Hostage Rescue, Direct Action जैसे कारियों में सक्चम है पेरा कमांडोस की कुछ Operations के बारे में बात करे तो इन में उरी सर्जिकल स्ट्राइक, मैरमार सर्जिकल स्ट्राइक जैसे Operation सामिल है नमबर दो, मार्कोस मार्कोस इंडियन नेवी की एक Special Force यूनिट है यह Special Force समुदरी लड़ाई में माहिर होते हैं और इनका काम Counter Terrorism और Direct Action में होता है इनका मोटो The Few, The Fairless है मार्कोस Special Force यूनिट के पास बहुत ही आधूनिक equipment होती है और यह बहुत ही ज़्यादा trend भी होते हैं मार्कोस की कुछ Operation के बारे में बात करे तो इन में Operation Leach और Operation Swan सामिल है नमबर तीन, Cobra Commandos यह CRPF की एक Special Force यूनिट है और इसकी स्तापना 2008 में हुई थी Cobra Commandos, Jungle Warfare, Gorilla Warfare और Naxalite Problem जैसे कारियों में सक्चम होती है इसका मोटो Victory for Gallant in War है नमबर चार, NSG Commandos NSG Commandos को National Security Guard और Black Cats भी कहा जाता है इसकी स्तापना 1966 में हुई थी और इसका Headquarter नए दिल्ली में स्तित है इनका मोटो Omnipresent, Omnipotent Security है यह Special Force Unit, Indian Ministry of Home Affairs के अंतरगत आती है NSG Commandos हर तरह की Operation में माहिर होते हैं जैसे Counter-Terrorism या किसी प्रकार का Internal Disbalance अगर हम इनकी कुछ प्रमुक Operations के बारे में बात करें तो यह Operation Black Tornado, Operation Black Thunder, Operation Assomate में सामिल थे नमबर पांच, गरूर कमांडो यह Indian Air Force की एक Special Force Unit है इसकी स्ताफला 2004 में हुई थी और इसका मोटो Defense by Offense है गरूर कमांडो, Counter-Terrorism, Combat, Search and Rescue जैसे कारियों में सामिल हो सकते हैं यह हवाई यूद में माहिर होते हैं और इसमें सिर्फ Air Force के जवान ही सामिल हो सकते हैं एक गरूर कमांडो की पूरी ट्रेनिंग खत्फ होने में 3 साल का वक्त लगता है यह यूनिट Arrow India की Security और 2016 पठान कोट Attack जैसे Operation में सामिल थे तो दोस्तो यह थी भारत की Top 5 सबसे बहतेरीं Special Forces अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स पर लिखे और आपको इस वीडियो पसंद आया और इसी तरह की इंट्रेस्टिंग वीडियो के अपडेट के लिए हमें सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ओल करें जय हिंद जय भारत